Welcome to Mastermind of GK. एक बार फिर से आप लोग का स्वागत है Mastermind Of Gk में। फ्रेंड्स, आज आप लोग के लिए मैं काफ़ी दिन के बाद वीडियो लेकर आया हूं और आप सभी लोग को पता है फ्रेंड्स कि जो आपका 67वीं बीपीएससी का एग्ज़ाम है जो आपको 8 मई को डेट निर्धारित किया गया है। बहुत बार एग्ज़ाम के डेट में बदलाव हुआ है, तो इस पर पूरी उम्मीद है कि 8 मई को आपका है जो एग्ज़ाम कंडक्ट करा लिया जाएगा। तो समय आपके पास बहुत कम है, थ्योरी पढ़ने का समय नहीं है ज़्यादा फ्रेंड्स। अब ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग प्रैक्टिस सेट करिएगा तो एग्जाम के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। आप लोग कमेंट करके बताइएगा फ्रेंड्स कि आपका बीपी 67वीं बीपीएससी का जो सेशन जारी रखा जाए या नहीं जाए, आप लोग के रिस्पॉन्ड पर डिपेंड करता है फ्रेंड्स। इसके अलावा मैं कोशिश करूंगा फ्रेंड्स कि चुनिंदा प्रश्नों का अपने से क्वेश्चन टाइप करके संग्रह कर करके आप लोग को प्रोवाइड कराऊँ, जो आपका 67वीं बीपीएससी के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद हो। तो आप लोग हमें कॉमेंट करके जरूर बताइएगा। चैनल पर पहली बार विजिट करना है तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा, ठीक है फ्रेंड्स, ताकि महत्वपूर्ण वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। इसके अलावा फ्रेंड्स जो मेरा एप्लीकेशन है Mastermind Of Gk, वो भी आपका 67वीं बीपीएससी के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होगा। तो जो स्टूडेंट नहीं डाउनलोड किए हैं वो गूगल प्ले में जा कर करके जीके मास्टरमाइंड एप्लीकेशन सर्च करिएगा, आ जाएगा, उसको डाउनलोड करिएगा फ्रेंड्स। उस पर भी मैं चुनिंदा प्रश्नों का क्वेश्चन प्रोवाइड कराऊंगा। तो चलिए, वीडियो को लाइक नहीं किया फ्रेंड्स तो वीडियो को लाइक कर दिएगा। पुनः रिक्वेस्ट करूंगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर दबा दिएगा और कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा फ्रेंड्स। तो ये आपका 67वीं बीपीएससी के लिए पहला प्रैक्टिस सेट है फ्रेंड्स। चलिए तो आज का पहला सवाल देख लेते हैं। पहला सवाल है, बिहार की अर्थव्यवस्था के तीनों क्षेत्रों में वर्ष 2019-20 में पिछले वित्त वर्ष के मुकाबले वृद्धि दर कितनी रही है? ठीक है, क्वेश्चन 150 टोटल है फ्रेंड्स, थोड़ा फास्ट करेंगे क्योंकि वीडियो लंबी हो जाएगी। तो चलिए आज का पहला सवाल का correct answer option number A हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, 2019-20 में कह रहा है ना, पिछले वित्त वर्ष के मुकाबले वृद्धि दर कितनी रही है, तो आपका प्राथमिक क्षेत्र में 3.6%, द्वितीयक क्षेत्र में 8.2% और तृतीयक क्षेत्र में कितना 8.5% हो जाएगा। Correct answer option number A हो जाएगा। दूसरा नंबर सवाल आपका है, एलपीजी खपत के मामले में बिहार का सबसे समृद्ध जिला कौन है? एलपीजी लिक्विड पेट्रोलियम गैस। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए मुजफ्फरपुर हो जाएगा। तीसरा नंबर सवाल है, सबसे प्राचीन श्रम संगठन क्या है? सब, सब, सबसे प्राचीन श्रम संगठन ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, AITUC। इसका फुल फॉर्म क्या होता है फ्रेंड्स? तो All India Trade Union Congress होता है। ठीक है, ये भी याद रखिए। इसके स्थापना के बारे में देखा जाए तो इसकी स्थापना 31 अक्टूबर, कितना 31 अक्टूबर 1920 ईस्वी में मुंबई में हुआ था। ठीक है, 1920 में। तो सबसे प्राचीन श्रम श्रम संगठन क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तीसरा नंबर, चौथा नंबर सवाल को देखिए कि भारतीय वन प्रबंधन संस्थान कहाँ स्थापित है? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? मध्य प्रदेश हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। सबसे ज़्यादा वन भी है जो आपका फ्रेंड्स यहीं पाया जाता है, मध्य प्रदेश में पाया जाता है। भारतीय वन प्रबंधन संस्थान है जो मध्य प्रदेश के भोपाल में स्थित है। इसकी स्थापना के बारे में देखा जाए फ्रेंड्स तो उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में इसकी स्थापना हुई थी, ये भी याद रखिएगा। तो correct answer option number B हो जाएगा। पाँच नंबर सवाल को देखिए, भारत में थोक मूल्य सूचकांक डब्ल्यूपीआई के आंकड़े निम्नलिखित में किस संस्थान कार्यालय द्वारा जारी किया जाता है? अच्छा सवाल है फ्रेंड्स। तो पाँच का जो करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स ये ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय के द्वारा ये जारी किया जाता है। छठा नंबर सवाल, इसका पीडीएफ आप लोग डिमांड करिए फ्रेंड्स, तो टेलीग्राम चैनल का भी लिंक इस वीडियो के नीचे दिया हुआ है, वो भी ज्वाइन करके रखिएगा, इसका पीडीएफ उसी पे मैं प्रोवाइड करा दूंगा। छठा नंबर सवाल है, निम्नलिखित में से किस समिति की सिफारिश पर भारत में सेवा कर, ठीक है, यानी सर्विस टैक्स लागू किया गया था? तो कौन सा वो समिति थी जिसके सिफारिश पर आपका सर्विस टैक्स लागू किया गया था? छह का correct answer option number B हो जाएगा friends, option number B Raja Chelliah समिति। ये भी पूछा जाता है कभी कभी इस तरह से क्वेश्चन फ्रेंड्स कि राजा चेलैया समिति जो किससे संबंधित है, तो ये आपका सर्विस टैक्स है यानी कि सेवा कर से संबंधित है, ये भी आप लोग जरूर याद रखिएगा। अगला सवाल को देखते हैं, सात नंबर सवाल आपका है कि सामाजिक विकास की तीन अवस्थाओं का सिद्धांत मूलतः किसने प्रतिपादित किया था? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है सात का। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा फ्रेंड्स, आगस्टक काम्टे ने किया था। ठीक है, सामाजिक विकास के तीन अवस्थाओं का सिद्धांत मूलतः आपका किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? तो सात का correct answer option number D होगा, आगस्टक, ठीक है, आगस्ट काम्टे के द्वारा ये प्रतिपादित किया गया था। सात नंबर क्वेश्चन हो गया फ्रेंड्स। आठ नंबर सवाल को देखें, आठ नंबर सवाल को देखिए, आठ नंबर सवाल आपका है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक राजकोषीय नीति का उपकरण नहीं है? आठ का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ब्याज दर। ठीक है, ब्याज दर है जो फ्रेंड्स आपका राजकोषीय नीति का उपकरण नहीं है। ठीक है, देखिए राजकोषीय नीति का मतलब क्या होता है, तो राजकोषीय नीति से तात्पर्य है फ्रेंड्स कि सरकार की ऐसी नीतियों से है जो खर्च, निवेश और टैक्स की दरों को ध्यान में रखकर बनाई जाती है। ठीक है, तो कह रहा है इसमें निम्नलिखित में से कौन सा एक राजकोषीय नीति का उपकरण नहीं है, तो यह ब्याज दर है जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नौ नंबर सवाल को देखिए, नौ नंबर सवाल है मिड डे मील कार्यक्रम को किस पंचवर्षीय योजना में शुरू किया गया था? ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए मिड डे मील की शुरुआत कभी पूछा जाता है फ्रेंड्स आपका, देखिए बहुत तरह सेट में आता है। तो इसकी जो सबसे पहले याद रखिए कि इसकी शुरुआत कब की गई थी, तो कितना फिफ्टीन यानी कि पंद्रह अगस्त, ठीक है, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में आपका mid day meal M D M जिसको कहते हैं फ्रेंड्स शुरू किया गया था। कितना, उन्नीस सौ पंचानवे में, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे में शुरू किया गया था। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कौन सी पंचवर्षीय उस समय चल रही थी, तो आठवीं पंचवर्षीय योजना, याद रखिएगा। मिड डे मील की स्थापना आठवीं पंचवर्षीय योजना में शुरू की गई थी, तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर रहेगा। आठवीं पंचवर्षीय योजना का जो कार्यकाल था कितना था फ्रेंड्स, तो उन्नीस सौ बानवे, ठीक है, उन्नीस सौ बानवे से लेकर करके उन्नीस सौ संतानवे, ये भी आप लोग याद रखिएगा। देखिए इसके जो आपका मिड डे मील था फ्रेंड्स, इसके तहत देश के प्राइमरी एवं अपर प्राइमरी स्कूल में बच्चों को दोपहर का भोजन निःशुल्क दिया जाता था। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। मिड डे मील की कार्यक्रम की शुरुआत आठवीं पंचवर्षीय योजना में हुआ था फ्रेंड्स। कब हुआ था, तो आठवीं इसकी स्थापना कब हुआ था, इसकी शुरुआत कब हुई थी, तो ये भी बताया मैंने, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को हुई थी। और जो आठवीं पंचवर्षीय योजना का जो कार्यकाल था फ्रेंड्स, तो वो भी मैं बताया कितना, उन्नीस सौ बानवे से लेकर के कितना, उन्नीस सौ संतानवे, पाँच वर्ष का होता है ना, तो ये भी याद रखिएगा। दस नंबर सवाल को देखिए, I M I M F ने एस डी आर यानी कि स्पेशल ड्राइंग राइट्स को मुद्रा के रूप में कब अपनाया? तो 10 का जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा फ्रेंड्स, उन्नीस सौ सत्तर इकहत्तर में इसे अपनाया गया था। ग्यारह नंबर सवाल आपका है कि स्वतंत्रता से लेकर अब तक भारत में कितने बार रुपयों का अवमूल्यन किया गया? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ग्यारह का। तो देखिए अब तक है जो फ्रेंड्स कितने बार किया गया, तो तीन बार रुपयों का अवमूल्यन किया गया, इसलिए ऑप्शन नंबर आपका बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बारह नंबर सवाल को देखिए, भारत में पुर्तगाली शक्ति का वास्तविक संस्थापक किसे माना जाता है? पुर्तगाली का। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स आपका Alfonso de Albuquerque, option number B इसका करेक्ट आंसर होगा। बारह का correct answer option number B हो जाएगा। देखिए पुर्तगाली शक्ति का जो वास्तविक संस्थापक है अल्फांसो डी अल्बुकर्क को माना जाता है फ्रेंड्स, ठीक है। इन्होंने अपना जो मुख्यालय कहाँ बनाया था, तो कोचिन को बनाया था इन्हें, ठीक है। जो आपका अल्फांसो डी अल्बुकर्क था ये अपना मुख्यालय कहाँ बनाया था, तो कोचिन को, ये भी याद रखिएगा। तेरह नंबर सवाल को देखिए कि ब्रिटेन के सम्राट जेम्स प्रथम ने जहांगीर के दरबार में अपना राजदूत बनाकर किसे भेजा था? तेरह का करेक्ट आंसर क्या होगा? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, इसमें करेक्ट आंसर हो जो ऑप्शन नंबर ई है ना, ए हो जाएगा, ठीक है। देखिए इसमें से फ्रेंड्स आपका किस जो इस किसको किसको भेजा था, इसमें से एक किसी को नहीं हो जाएगा। ये सोलह सौ आठ ईस्वी में, याद रखिएगा सोलह सौ आठ ईस्वी में कैप्टन हॉकिंस को भेजा था, ठीक है। सोलह सौ आठ ईस्वी में कैप्टन हॉकिंस को भेजा था। उसके बाद में सोलह सौ पंद्रह ईस्वी में, याद रखिएगा सोलह सौ पंद्रह ईस्वी में सर थॉमस रो को भेजा था। तो इसलिए इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई होगा, यानी कि उपयुक्त में से एक या एक से अधिक, ठीक है। तो करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ई हो जाएगा। तो तेरह का correct answer option number E हो जाएगा फ्रेंड्स। पुनः एक बार क्वेश्चन को देख लें कि ब्रिटेन के सम्राट जेम्स प्रथम ने जहांगीर के दरबार में अपना राजदूत बनाकर किसे भेजा था फ्रेंड्स? तो भी मैंने बताया सोलह सौ आठ ईस्वी में कैप्टन हॉकिंस को और सोलह सौ पंद्रह में सर थॉमस रो को ब्रिटेन के जो सम्राट था जेम्स प्रथम ने अपना राजदूत बनाकर जहांगीर के दरबार में भेजा था, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर ये हो जाएगा एक यानी एक से अधिक हो जाएगा, यानी कि कैप्टन हॉकिंस भी था और सर थॉमस रो था, तो करेक्ट आंसर इसका होगा ऑप्शन नंबर ई हो जाएगा। तेरह क्वेश्चन हम लोग देख लिए फ्रेंड्स, टोटल हम लोग को एक सौ पचास क्वेश्चन देखना है। देखिए इसमें थोड़ा सा धुंधला आया हुआ है फ्रेंड्स, ध्यान दीजिएगा, एक दो क्वेश्चन धुंधला आया हुआ है, गौर से सुनिएगा। कह रहा फ्रेंड्स कि किस इतिहासकार ने प्लासी के युद्ध के बारे में कहा था कि यह एक सौदा था जिसे बंगाल के धनी सेठों तथा मीर जाफर ने नवाब को अंग्रेजों के हाथों बेच डाला। क्वेश्चन समझ में आ गया फ्रेंड्स, तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा के एम पन्निकर, ठीक है, के एम पन्निकर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्लासी की लड़ाई है जो फ्रेंड्स तेईस जून, याद रखिएगा तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में, सॉरी तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में आपको ये लड़ी गई थी। इसी के बारे में किस ये कहा, कहा था फ्रेंड्स के एन कौन पन्निकर ने कहा था। पंद्रह नंबर सवाल को देखिए पंद्रह नंबर सवाल आपका है फ्रेंड्स कि governor general Lord William Bentinck के संबंध में से कथन सत्य है, ठीक है। इसके बारे में कौन सा कथन सत्य है? <clears throat> तो पंद्रह नंबर सवाल देखिए फ्रेंड्स, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? उन्होंने सती प्रथा का अंत किया, ठगी प्रथा का अंत किया, सरकारी सेवाओं में भेदभाव को समाप्त किया, अंग्रेजी शिक्षा का माध्यम बनाया। इसका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर आपका ई हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। इसमें जो होगा सभी का उपरोक्त सभी कथनों में सत्य है, जितना भी कथन है फ्रेंड्स वो सभी सत्य है। तो इसमें से उपरोक्त में से एक से अधिक यानी कि एक से अधिक यानी जितना भी कथन है एक दो तीन चार सभी सत्य हो जाएगा, क्योंकि फ्रेंड्स एक दो तीन चार किसी ऑप्शन में आपका नहीं दिया हुआ है, एक दो दिया हुआ है, दो तीन चार दिया हुआ, सभी कथन सत्य है, इसलिए ऑप्शन नंबर इसका जो ई है जो करेक्ट आंसर हो जाएगा पंद्रह का। सभी याद रखें, उन्होंने ही फ्रेंड्स आपका सती प्रथा का राजा राम मोहन राय के सहयोग से फ्रेंड्स सती प्रथा का भी अंत किया था, ठगी प्रथा का भी अंत किया था, सरकारी सेवाओं में भेदभाव को समाप्त किया था और अंग्रेजी शिक्षा का माध्यम बनाया था। लॉर्ड मैकाले के सिफारिश पे इन्होंने भारत में अंग्रेजी शिक्षा को लागू किया था। सोलह नंबर सवाल को देखिए, सोलह नंबर सवाल आपका है, भारत के पहले इंजीनियरिंग कॉलेज की स्थापना कहाँ की गई थी? सोलह का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा <clears throat> गेस करिए, करेक्ट आंसर इसका रुड़की हो जाएगा, ठीक है। भारत के प्रथम इंजीनियरिंग कॉलेज की स्थापना रुड़की, रुड़की अभी वर्तमान में कहाँ पड़ता है फ्रेंड्स? तो उत्तराखंड में पड़ता है, याद रखिएगा, ठीक है। उत्तराखंड में रुड़की पड़ता है, तो यहीं पे आपका स्थापना किया गया था। इसकी स्थापना जो कब हुआ था फ्रेंड्स, तो इसके बारे में यह भी याद रखें, चूँकि बीपीएससी का क्वेश्चन डिटेल पूछा जाता है। तो इसकी स्थापना जो अठारह सौ सैंतालीस ईस्वी में हुआ था, ठीक है। भारत के पहले इंजीनियरिंग कॉलेज का स्थापना अठारह सौ सैंतालीस ईस्वी में हुआ था फ्रेंड्स। किसने किया था? तो सर जे थॉम्सन ने अठारह सौ सैंतालीस में किया था। सत्रह नंबर सवाल को देखिए, किस चार्टर किस चार्टर एक्ट द्वारा देश की शासन प्रणाली का केंद्रीकरण कर दिया गया था, ठीक है, शासन प्रणाली का केंद्रीकरण। तो सत्रह का correct answer option number C हो जाएगा फ्रेंड्स, चार्टर एक्ट अठारह सौ तैंतीस के तहत हो गया था, ठीक है। चार्टर एक्ट अठारह सौ तैंतीस के तहत बंगाल के गवर्नर संपूर्ण भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया था, ये भी याद रखिएगा फ्रेंड्स, ठीक है। उसी के तहत है जो शासन प्रणाली को केंद्रीकरण कर दिया गया था। तो correct answer option number C हो जाएगा अठारह सौ तैंतीस का। अठारह नंबर सवाल को देखिए, अठारह नंबर सवाल आपका है कि लॉ ब्रिटिश भारत में स्थानीय स्वशासन का जनक किसे कहा जाता है? ब्रिटिश भारत में भारतीय स्थानीय, इसका जवाब सभी को पता होगा फ्रेंड्स, स्थानीय स्वशासन। तो स्थानीय स्वशासन का जनक है जो लॉर्ड रिपन को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। लॉर्ड रिपन और लॉर्ड लिटन से संबंधित दो प्रश्न भी पूछा जाता है, भी आप लोग याद। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को लागू किसने किया था? तो रिपन ने किया था, उसको रद्द किसने किया था? लॉर्ड लिटन ने। ये भी क्वेश्चन आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। Correct answer option number D हो जाएगा, लॉर्ड रिपन हो जाएगा। अगला, स्थानीय स्वशासन का जनक तो लॉर्ड रिपन को कहा जाता है। चलिए उन्नीस नंबर सवाल है कि मराठा प्रशासन में चौथ और सरदेशमुखी का संबंध निम्नलिखित में से किससे था? उन्नीस का correct answer option number C होगा। ये सब टैक्स था, कर व्यवस्था से संबंधित था। चौथ क्या था? एक प्रकार का कर था। चौथ एवं सरदेशमुखी एक क्या था? कर था। ठीक है फ्रेंड्स, जो कि पड़ोसी राज्यों से वसूला जाता था। चौथ है जो फ्रेंड्स सुरक्षा के बदले आय का एक चौथाई भाग वसूला जाता था, जबकि जो आपका सरदेशमुखी था वो भूमि कर का एक बटा दस हिस्सा लिया जाता था। अगला सवाल को देखिए, बीस नंबर सवाल आपका है कि निम्नलिखित पेशाओं को उनके कालक्रम के अनुसार आरोही क्रम में सजाएं। आरोही क्रम और एक अवरोही क्रम होता है। आरोही क्रम मतलब बढ़ते हुआ हो गया फ्रेंड्स, अवरोही मतलब घटते, यानी बढ़ते हुए क्रम में करा ना। तो बीस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा, देखिए आपका सीरियल नंबर है, एक में हो जाएगा, दो में हो जाएगा, तीन में हो जाएगा, चार में, यानी सभी है जो पहले बालाजी विश्वनाथ थे, बाजीराव उसके बाद में, उसके बालाजी बाजीराव, उसके बाद माधवराव प्रथम। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा इसका? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। सभी इस तरह से एक दो तीन चार है जो सीक्वेंस में है। बीस क्वेश्चन हम लोग देख लिए फ्रेंड्स। चलिए इक्कीस नंबर सवाल को देखते हैं। इक्कीस नंबर सवाल है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में वंदे मातरम को पहली बार गाया गया था, उसकी अध्यक्षता किसने की थी? ठीक है, तो इक्कीस का जो करेक्ट आंसर क्या होगा? इक्कीस का जो करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। इसकी अध्यक्षता किसने की थी? तो रहीमतुल्ला एम सयानी ने किया था। देखिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कोलकाता अधिवेशन याद कीजिए फ्रेंड्स, कितना उन्नीस सौ छिया सॉरी उन्नीस सौ नहीं अठारह सौ छियानवे, अठारह सौ छियानवे में हुआ था। उसी में पहली बार है जो फ्रेंड्स आपका वंदे मातरम गाया गया था और उसकी जो अध्यक्षता किसने किया था? तो रहीमतुल्ला एम सयानी ने किया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। ये जो आपका हमारा वंदे मातरम है फ्रेंड्स, वो हमारा राष्ट्रीय गीत है और कितने पैंसठ सेकेंड में गाया जाता है। और ये फ्रेंड्स वंदे मातरम को बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा रचित है, जो आनंद मठ उपन्यास से लिया गया है, ये भी याद रखिएगा। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पूछा जा सकता है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में, तो कोलकाता के अठारह सौ छियानवे में जो हुआ था उसी में गाया गया था और उसकी अध्यक्षता किसने किया था? तो रहीमतुल्ला एम सयानी ने किया था, याद रखिएगा। ठीक है, तो इसका correct answer option number B Rahimtulla M Sayani हो जाएगा। धुंधला थोड़ा दिख रहा होगा, गौर से सुनिएगा फ्रेंड्स, एक पेज में यहाँ पीडीएफ बनाने में मिस्टेक हुआ है। गांधी जी की आत्मकथा the story of my experiment with truth मूल रूप से गुजराती में लिखी गई थी, इसके अंग्रेजी अनुवाद किसने किया था? इसमें दो सवाल बन रहा है फ्रेंड्स। पूछा जाता है कि the story of my experiment with truth किस भाषा में लिखा गया था, तो अंग्रेजी भाषा में। इसको अंग्रेजी में किसने अनुवाद किया था, तो बाईस का करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स महादेव देसाई ने किया था। ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा। तेईस नंबर सवाल को देखिए, एक आंदोलन कृषक के मुख्य कारणों में क्या शामिल नहीं था? ठीक है, एक आंदोलन कौन सा कृषक के मुख्य कारण में क्या शामिल नहीं था? तो तेईस का करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर डी, सेना में भर्ती होने का दबाव। बाकी ये सब था। लगान की दरों में पचास फीसदी से अधिक थी, ये भी है। राजस्व वसूली के दौरान जमींदारों को दमनात्मक नीति, ये भी, बेगार की प्रथा, ये भी था। लेकिन ये ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट, ये आपका शामिल नहीं था। चौबीस नंबर सवाल को देखिए कि कोल विद्रोह के बारे में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही है। ठीक है, कोल विद्रोह के बारे में, कोल विद्रोह कब हुआ था फ्रेंड्स, इसके बारे में मैं बता देता हूँ। देखिए कोल विद्रोह है जो फ्रेंड्स, कोल जनजाति, कोल क्या एक प्रकार की जनजाति के द्वारा अंग्रेजों की, अंग्रेजी अंग्रेजी सरकार थी, अंग्रेजी शासन थी, उसके अत्याचार अत्याचार के विरुद्ध में आपको 1831 ईस्वी में कोल विद्रोह किया गया था। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा किसके विरुद्ध था फ्रेंड्स, तो अंग्रेजी सरकार के अत्याचार के विरुद्ध 1831 ईस्वी में कोल जनजाति के द्वारा ये विद्रोह किया गया था, ये याद रखिएगा। तो कह रहा है आपका कि कौन सा कथन सही है चौबीस का, तो चौबीस का करेक्ट आंसर होगा एक और तीन, ये दोनों कथन सही है, एक और तीन। यह तब बढ़ गया जब क्षेत्र में राजस्व संग्रह का काम हिंदू, मुस्लिम और सिख साहूकारों को पेट पट्टे पर दे दिया गया, और ये कारण हो जाएगा यह विद्रोह छोटा नागपुर, छत्तीसगढ़, पश्चिम बंगाल एवं ओडिशा के क्षेत्र में फैला था। तो कोल विद्रोह 1831 ईस्वी में इसका जो क्षेत्र था जो मुख्य रूप से छोटा नागपुर, छत्तीसगढ़, पश्चिम बंगाल एवं ओडिशा के क्षेत्र में फैला था फ्रेंड्स, इसलिए एक और तीन यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए पच्चीस नंबर सवाल को देखिए, अंग्रेजों द्वारा निम्न में से किस क्रांतिकारी को फांसी की सजा दी गई थी? पच्चीस का करेक्ट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? तो देखिए इसका जो दिया गया था किसको दिया गया था, राजगुरु का ना, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर। अंग्रेजों द्वारा देखिए भगत सिंह, सुखदेव के साथ साथ राजगुरु को फांसी की सजा दी गई थी। ठीक है, तो यह भी आप लोग याद रखिएगा। जबकि जतीन दास है की मृत्यु हो गई थी भूख हड़ताल के बाद में हुई थी, याद रखिएगा फ्रेंड्स। और चंद्रशेखर आज़ाद और कल्पना दत्त है जो फ्रेंड्स अंग्रेजों के मुठभेड़ के समय में स्वयं को गोली मार लिए थे। तो इसमें से जो करेक्ट आंसर यही हो जाएगा ना आपका राजगुरु। राजगुरु याद रखिएगा, भगत सिंह और सुखदेव तीनों को एक बार में फांसी दी गई थी अंग्रेजों के द्वारा, सजा सुनाई गई थी। अगला है फ्रेंड, प्रसिद्ध उपन्यास आनंद मठ को इस नाम से भी जाना जाता है। आनंद मठ को किस नाम से जाना जाता है? तो 26 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, बंगाली देशभक्ति का बाइबल। बंगाली देशभक्ति का बाइबल आनंद मठ को कहा जाता है। तो करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी होगा। बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा रचित आनंद मठ उपन्यास <clears throat> भारत के स्वतंत्रता सेनानियों के लिए प्रेरणा का स्रोत बना था फ्रेंड्स, याद रखिएगा। ठीक है, तो प्रसिद्ध उपन्यास आनंद मठ को इस नाम से जाना जाता है, तो बंगाली देशभक्ति का बाइबल। चलिए छब्बीस क्वेश्चन हम लोग देखिए फ्रेंड्स। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन देखें, निम्नलिखित में से मराठी समाचार पत्र मूक नायक किसने शुरू किया? सत्ताईस का जो करेक्ट आंसर होगा friends option number A doctor B R Ambedkar के द्वारा यह मूक नायक मराठी समाचार पत्र शुरू किया गया था। अट्ठाईस नंबर सवाल, ब्रिटिश भारत में किसने दास व्यापार पर और कब रोक लगाई? अट्ठाईस का जो करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स लॉर्ड एलेनबरो, याद रखिए पहले भी बता चुका हूँ सब, लॉर्ड एलनबरो ने इसका रोक लगाया था, ठीक है। ब्रिटिश भारत में किसने दास व्यापार पर और कब रोक लगाई? तो लॉर्ड एलनबरो ने लगाया था फ्रेंड्स। कब लगाया था? तो 1843 ईस्वी में इन्होंने दास प्रथा पर को रोक लगाया था, ठीक है। तो करेक्ट आंसर लॉर्ड एलनबरो याद रखिएगा, दास दास व्यापार पर रोक किसने लगाया था? लॉर्ड एलनबरो। अट्ठाईस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। उनतीस नंबर सवाल देखिए, उनतीस नंबर सवाल आपका है कि बंगाल विभाजन के पश्चात ऐतिहासिक बहिष्कार प्रस्ताव को कब पारित किया गया था? तो उनतीस का correct answer option number A होगा, सात अगस्त उन्नीस सौ पाँच। बंगाल का विभाजन लॉर्ड कर्जन के शासनकाल में हुआ था फ्रेंड्स। तो कह रहा है आपका बंगाल विभाजन की घोषणा जो हो गया था फ्रेंड्स पहले उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ आपका पाँच में हो गया था, ठीक है। विभाजन के विरोध में आपका सात अगस्त उन्नीस सौ पाँच को कलकत्ता के टाउन हॉल में ऐतिहासिक बैठक में स्वदेशी आंदोलन की विधिवत घोषणा भी किया गया था, ठीक है। बंगाल विभाजन के बाद में किया गया था, ठीक है। तो क्वेश्चन है बंगाल विभाजन के पश्चात ऐतिहासिक बहिष्कार प्रस्ताव को कब पारित किया गया था? तो सात अगस्त उन्नीस सौ पाँच ईस्वी। तीस नंबर सवाल को देखिए कि भारत में ब्रिटिश सरकार ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह अठारह सौ सत्तावन के बाद किस आंदोलन के दौरान सबसे निर्मम दमन किया? भारत में ब्रिटिश सरकार ने अठारह सौ सत्तावन के बाद, तो तीस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा friends option number A, Bharat छोड़ो आंदोलन, ठीक है। याद रखिएगा कौन सा? भारत छोड़ो आंदोलन। चलिए अगला सवाल देखते हैं फ्रेंड्स, इकतीस नंबर की निम्नलिखित में से किस मुगल शासक ने इलाही संवत के स्थान पर हिजरी संवत की शुरुआत की थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए इलाही संवत के जगह पर हिजरी संवत आपको शाहजहां द्वारा शुरू किया गया था, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। शाहजहां ने इलाही इलाही संवत के जगह पर हिजरी संवत चलाया था, करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। बत्तीस नंबर, अलाउद्दीन खिलजी ने किस राय राय रायन की उपाधि प्रदान की थी, किसे किया था? तो बत्तीस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर बी, राजा रामचंद्र को अलाउद्दीन खिलजी ने राय रायन की उपाधि प्रदान किया था। तैंतीस नंबर सवाल को देखें, तैंतीस नंबर सवाल आपका निम्न निम्न में से दिल्ली सल्तनत के किस शासक ने सर्वप्रथम भारत में सैन्य विभाग की स्थापना की? तैंतीस का भी इंपॉर्टेंट। तो देखिए दिल्ली सल्तनत के जो सर्वप्रथम कौन सा शासक था? ये बलबन था, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सैन्य विभाग की स्थापना दिल्ली सल्तनत के किस शासक ने किया था? तो बलबन ने किया था, याद रखिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका बलबन हो जाएगा। चौंतीस नंबर, हुमायूं नामा निम्नलिखित में से किसकी रचना थी? तो चौंतीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा, आप गेस करें, गुलबदन बेगम का हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। गुलबदन बेगम हुमायूं की कौन थी लगती थी फ्रेंड्स? बहन लगती थी, ये भी याद रखिएगा। गुलबदन बेगम है जो कौन थी? तो हुमायूं की बहन थी, जिसने अकबर के आग्रह पर हुमायूं नामा नामक पुस्तक को लिखा था, ठीक है फ्रेंड्स। और जो ये हुमायूं नामा जो बुक है, किताब है फ्रेंड्स, इसमें क्या है? तो इसमें बाबर और हुमायूं के जो शासनकाल था उसी के बारे में विवरण दिया गया है। तो Humayun Nama correct answer option number C हो जाएगा। चौंतीस पैंतीस नंबर सवाल को देखें, पैंतीस नंबर सवाल आपका है फ्रेंड्स, आप लोग रिस्पॉन्ड कीजिएगा फ्रेंड्स, कमेंट करिए बताइएगा। तो प्रत्येक दिन मैं कोशिश करूंगा कि एक प्रैक्टिस सेट आपका प्रोवाइड मैं कराऊं 67वीं बीपीएससी के लिए। और फ्रेंड्स आपका करंट अफेयर्स के साथ साथ कुछ प्रश्न जिसका मैं कलेक्शन कर करके क्वेश्चन टाइप करके प्रोवाइड कराऊंगा, जो एग्जाम के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण होगा, तो आप लोग हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। पैंतीस नंबर सवाल देखें, कह रहा है फ्रेंड्स कि निम्नलिखित निम्नलिखित स्थलों में कहाँ बौद्ध विहारों का विशालतम समूह मिलता है। पैंतीस का correct answer option number D हो जाएगा, जुन्नार में मिलता है। ठीक है, जुन्नार एक कहाँ पड़ता है तो महाराष्ट्र महाराष्ट्र के पुणे जिले में स्थित है फ्रेंड्स। यहाँ पर देखा जाए तो लगभग कितना, तो 123 बुद्ध गुफाएं मिलती है। तो निम्नलिखित स्थलों में कहाँ बौद्ध विहारों का विशालतम समूह मिलता है तो जुन्नार। जुन्नार एक कहाँ पड़ता है तो आपका महाराष्ट्र में पड़ता है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। ठीक है, अगला सवाल है छत्तीस नंबर सवाल आपका फ्रेंड्स, छत्तीस नंबर सवाल आपका है कि बिहार से प्राप्त सबसे प्राचीन आहत या पंच मार्क्ड सिक्के किस धातु के थे। ये भी इंपॉर्टेंट, बहुत बार एग्जाम में रिपीट हुआ है क्वेश्चन। तो ये थे जो आपका आहत या पंच मार्क्ड वो चांदी के थे, तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, वैदिक देवता मित्र, वरुण, इंद्र और नासत्य के नाम किस अभिलेख में है। सैंतीस का करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, बोगाज कोई में। क्या करा है, वैदिक देवता मित्र, वरुण, इंद्र और नासत्य के नाम किस अभिलेख में है, तो कौन सा अभिलेख में है, तो बोगाज कोई अभिलेख में ये सब वर्णित है फ्रेंड्स, तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अड़तीस नंबर सवाल को देखिए, किस संप्रदाय के अनुयायियों को पंचाथिक कहा गया है, अड़तीस का, तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, पाशुपत संप्रदाय के। पाशुपत संप्रदाय के अनुयायियों को क्या कहा गया है, तो पंचाथिक कहा गया है। इसका करेक्ट आंसर ये हो जाएगा फ्रेंड्स आपका। उनचालीस नंबर सवाल को देखिए, भारतीय इतिहास में कुल कितने विक्रमादित्य की चर्चा की चर्चा है, तो देखिए उनचालीस का करेक्ट आंसर है, टोटल है जो आपका चौदह विक्रमादित्य की चर्चा है, सभी लोग याद रखें, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चालीस नंबर सवाल को देखिए, चालीस नंबर सवाल आपका है कि नौवीं शताब्दी के मध्य में सुलेमान नामक अरबी व्यापारी ने भारत की यात्रा के बाद लिखे वृत्तांत में किस वंश के साम्राज्य को रूहमा कहा है। ठीक है, तो चालीस का correct answer option number Pal वंश के साम्राज्य को कहा है। नौवीं शताब्दी के मध्य में सुलेमान नामक अरबी व्यापारी ने भारत के यात्रा के बाद लिखे वृत्तांत में किस वंश के साम्राज्य को रूहमा कहा है, तो पाल वंश के साम्राज्य को कहा है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए चालीस क्वेश्चन इकतालीस नंबर सवाल को देखिए। इकतालीस नंबर सवाल है, प्रसिद्ध बौद्ध विद्वान वसुमित्र किसके शासन काल से संबंधित था? वसुमित्र। इकतालीस का करेक्ट आंसर होगा, आप लोग गेस करते हैं कनिष्क हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, कनिष्क के आपका से संबंधित थे, ठीक है। कनिष्क फ्रेंड्स जिसके शासनकाल में चतुर्थ बौद्ध संगीति कश्मीर के कुंडलवन में हुई थी, ये भी आप लोग याद रख रखिएगा, ठीक है। जिसके अध्यक्ष में वसुमित्र थे, वो उपाध्यक्ष अश्व अश्वघोष थे, तो ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ठीक है। और ये चतुर्थ बौद्ध संगीति में ही फ्रेंड्स आपका जो है बौद्ध धर्म दो भागों में बट गया था, हिनायान और महा महायान में विभाजित हो गया था, ये भी आप लोग याद रखिएगा। चलिए अगला सवाल बयालीस नंबर सवाल आपका है कि निम्नलिखित में से दस दस राज्य युद्ध का उल्लेख उल्लेख हमें किससे प्राप्त होता है? तो बयालीस का correct answer option number C, Rigveda के सातवें मंडल में आपका दस राज्य युद्ध का उल्लेख मिलता है, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए तैंतालीस बयालीस हो गया फ्रेंड्स, तैंतालीस नंबर सवाल देखिए। तैंतालीस नंबर सवाल आपका है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में पीर अली ने बिहार के किस स्थान पर आंदोलन का नेतृत्व किया था? तैंतालीस का तैंतालीस का करेक्ट आंसर ये अपना पटना में किया था, ठीक है, पटना से किया था। बिहार से इसे मुख्य रूप से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का जो थे फ्रेंड्स आपका वीर कुंवर सिंह थे ना, लेकिन करा अठारह क्रांति में पीर अली ने बिहार के किस स्थान पर आंदोलन का नेतृत्व किया था? तो ये है जो फ्रेंड्स आपका पटना से किए थे, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला सवाल को देखिए। अगला सवाल है निम्नलिखित मगध राजवंश को कला काल क्रमानुसार व्यवस्थित करना है, ठीक है। तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स, सबसे पहले आपका हो जाएगा हर्यक वंश। हर्यक वंश सबसे पहले जिसके संस्थापक आपका बिंबिसार थे फ्रेंड्स, इन्हीं के बेटा थे जो अजात शत्रु थे, जिन्होंने इसको पिता को हत्या करके गद्दे पर बैठा था। तो काल क्रमानुसार देखा जाए तो आपका हर्यक वंश हो जाता है। हर्यक वंश का देखिए फ्रेंड्स तो कितना होता है पाँच सौ चौवालीस, ठीक है, पाँच सौ चौवालीस से लेकर के कितना चार सौ बारह ईसा पूर्व होता है, ठीक है। तो सबसे पहले आपका हर्यक वंश हो जाएगा, उसके बाद में हो जाएगा फ्रेंड्स एक नंबर नंद वंश हो जाएगा, ये आपका तीन सौ चौवालीस से तीन सौ तीन सौ तेईस ईस्वा पूर्व हो जाएगा। उसके बाद में आएगा मौर्य वंश आएगा फ्रेंड्स, ठीक है, उसके बाद में आपका मौर्य वंश, उसके लास्ट में आएगा फ्रेंड्स आपका शुंग वंश। शुंग वंश का देखा जाए शासनकाल तो एक सौ पचासी वर्ष से लेकर के कितना है पचहत्तर वर्ष ईसा पूर्व देखा होगा इसका, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा चौवालीस का। अगला सवाल को लेते हैं फ्रेंड्स कि किस सुल्तान ने अपने मालिकों यानी दरबारियों को बगैर अनुमति भोज उत्सव और विवाह करने पर प्रतिबंध लगा दिया था? कौन सा सुल्तान था वो? पैंतालीस का पैंतालीस का जो करेक्ट आंसर अलाउद्दीन खिलजी हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए छियालीस नंबर सवाल को देखिए, बिहार होम रूल लीग की स्थापना किसकी अध्यक्षता में की गई थी? छियालीस का जो करेक्ट आंसर होगा तो home Bihar home rule league है ना, तो आपका मजहरूल हक ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये देखिए बिहार में होम रूल लीग की स्थापना जो हुआ था फ्रेंड्स आपका, तो किसकी अध्यक्षता में, तो मजहरूल हक में आप कब हुआ था, तो उन्नीस सौ सोलह ईस्वी, आप लोग इसे भी आप लोग जरूर याद रखिएगा। चलिए सैंतालीस नंबर सवाल को देखिए। सैंतालीस नंबर सवाल आपका है कि सैंतालीस नंबर सवाल आपका फ्रेंड्स कि निम्नलिखित में से किस महाजन पद का संबंध बिहार से नहीं है। सैंतालीस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका अवंती हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। अवंती है जो फ्रेंड्स, अवंती का जो महाजन पद है इसका बिहार से संबंधित नहीं। अवंती महाजन पद का संबंध है जो आपका कहाँ से पड़ता है, तो ये एमपी से पड़ता है, यानी कि मध्य प्रदेश से पड़ता है। कहाँ से पड़ता है, तो आपका ये मध्य प्रदेश से पड़ता है। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा, याद रखिएगा। बाकी जो है फ्रेंड्स सभी है जो बिहार से आपका संबंधित है, ठीक है, याद रखिए। अंग हो गया, लिच्छवी गणराज हो गया, मगध हो गया, ये सभी है जो आपका बिहार से है, जबकि अवंती है जो कहाँ एमपी मध्य प्रदेश से है। अड़तालीस नंबर सवाल को देखिए, अड़तालीस नंबर सवाल है निम्नलिखित जैन तीर्थ तीर्थकरों में से किसकी किसका जन्म बिहार में नहीं हुआ था। अड़तालीस का करेक्ट आंसर क्या होगा देख ले, तो इसका करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर ई हो जाएगा, ठीक है। विकल्प में दिए गए सभी तीर्थंकर का जन्म बिहार में हुआ था, ठीक है, जितने भी तीर्थंकर हैं जो सभी है जो इसमें इनका जन्म बिहार में हुआ था, ठीक है फ्रेंड्स। इसलिए आपका करा उपयुक्त में से कोई नहीं या उपयुक्त में से एक से अधिक, यानी कि सभी का हुआ था, तो इसलिए ऑप्शन नंबर ई इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जैसे नेमीनाथ का, वसुपूज्य का, सुब्रतनाथ का और महावीर का, सभी तीर्थंकर का जो जन्म है बिहार में हुआ था, तो ऑप्शन नंबर इसका ई करेक्ट आंसर होगा। उनचास नंबर सवाल को देखिए, उनचास नंबर सवाल आपका है बिहार के वह साहित्यकार जो स्वतंत्रता संग्राम के दौरान बारह बार जेल गए थे। उनचास का करेक्ट आंसर क्या होगा, तो देखिए आपका राम वृक्ष बेनीपुरी का नाम सुने होंगे, यही है जो बारह बार जेल गए थे, तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के दौरान राम वृक्ष बेनीपुरी उन्नीस सौ तीस से लेकर के पैंतालीस में लगभग फ्रेंड्स आपका बारह बार जेल गए थे, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। पचास नंबर सवाल को देखिए फ्रेंड्स, पचास नंबर सवाल आपका अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में कुंवर सिंह की मृत्यु के बाद अमर सिंह ने नेतृत्व संभाला, बाद में सरकार बाद में सरकार ने उन्हें क्या किया था। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह कुंवर सिंह की मृत्यु के बाद में अमर सिंह ने नेतृत्व संभाला था, ये भी प्रश्न बनता है, ठीक है, क्वेश्चन पूछा जाता है। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में बिहार से जो आपका कुंवर सिंह ने बागडोर संभाला था, तो उनकी जब मृत्यु हो गई थी तो अमर सिंह ने संभाला था, तो उसको सरकार ने क्या किया था, तो उसको गिरफ्तार कर लिया था, यानी कि आपका correct answer option number A हो जाएगा। चलिए अगला सवाल को देखते हैं फ्रेंड्स, कितना पचास नंबर हो गया, इक्यावन नंबर सवाल को देखें। इक्यावन नंबर सवाल आपका क्या है, इक्यावन नंबर सवाल है आपका कि सूची एक सूची दो को मिलान करना है। तो देखिए समानता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, शोषण का विरुद्ध, धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार। तो इक्यावन का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स देखिए एक दो तीन चार, ठीक है, एक दो तीन चार, यानी एक का वन हो जाएगा, समानता का अधिकार एक का ये हो जाएगा, बी का है जो फ्रेंड्स आपका हो जाएगा यही हो जाएगा, और सी का ये हो जाएगा, और डी का नहीं, सभी सीक्वेंस में दिया हुआ, correct answer option number A हो जाएगा, ठीक है। यानी कि समानता का अधिकार है जो फ्रेंड्स चौदह से अठारह अनुच्छेद में है, और स्वतंत्रता का अधिकार उन्नीस से बाईस में है, शोषण के विरुद्ध है तेईस से चौबीस में है, और धर्म की स्वतंत्रता का पच्चीस से अट्ठाईस में है। तो correct answer option number A हो जाएगा। बावन नंबर सवाल को देखिए, बावन नंबर सवाल आपका किसी गिरफ्तारी व्यक्ति को न्यायालय के सामने प्रस्तुत करने हेतु न्यायालय का कौन सा रीट जारी करेगा? तो सभी को पता है फ्रेंड्स, सिंपल सा क्वेश्चन है, बंदी प्रत्यक्षीकरण होता है ना, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए तिरपन नंबर सवाल को देखते हैं कि राज्यों के गठन की दृष्टि से निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित है। तिरपन नंबर सवाल का, तो तिरपन नंबर सवाल का जो कौन सुमेलित है देख लीजिए, गुजरात 1960 का रहा है फ्रेंड्स, तो ये तो बिल्कुल सही है। पंजाब का छियासठ में हुआ था, ये भी सही है। सिक्किम पचहत्तर, ये भी सही है। नागालैंड, यानी कि इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर ये होगा, उपयुक्त में से एक से अधिक। सभी याद रखिए फ्रेंड्स, जो राज्यों का गठन हुआ था तो गुजरात का साठ में, पंजाब का उन्नीस सौ छियासठ में, सिक्किम का उन्नीस सौ पचहत्तर में, नागालैंड का उन्नीस सौ तिरसठ में। चौवन नंबर सवाल को देखिए, चौवन नंबर सवाल आपका है कि लोकलेखा समिति के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लोकलेखा समिति हो गया फ्रेंड्स, एक प्राकलन समिति होता है, इसका करेक्ट आंसर क्या, कौन सा कथन है जो आपका करा सही नहीं है, ठीक है। तो देखिए इसका करा फ्रेंड्स, कौन सा कथन है जो आपका सही नहीं है। तो देखिए लोकलेखा समिति में टोटल कितना बाईस सदस्य होते हैं, ये तो आपका बिल्कुल सही है, जिसमें आपका पंद्रह होते हैं लोकसभा का और सात होते हैं राज्यसभा का, तो ये तो सही है। इसमें लोकसभा एवं राज्यसभा दोनों का सदस्य शामिल होता है, अभी बताया पंद्रह होते हैं लोकसभा का, सात होते हैं राज्यसभा का। कोई मंत्री लोकलेखा समिति का सदस्य नहीं होता, ये बिल्कुल सही है। कोई मंत्री है जो लोकलेखा समिति का सदस्य नहीं होता है। लोकलेखा समिति का कार्यकाल दो वर्ष का होता है, यही आपका गलत है, ठीक है फ्रेंड्स। लोकलेखा समिति एक अस्थायी समिति, इस समिति का कार्यकाल कितने, एक वर्ष का होता है, ना कि दो वर्ष का होता है। तो देखिए यहाँ पर यही आपका मिस्टेक है, option number D correct answer. लोकलेखा समिति का जो कार्यकाल कितने होता है तो एक वर्ष का होता है, सभी विद्यार्थी ध्यान रखिएगा। चलिए पचपन नंबर सवाल को देखते हैं फ्रेंड्स। पचपन नंबर सवाल आपका है कि भारत में निर्वाचनों का अधीक्षण, निदेशन और नियंत्रण किसमें निहित है, पचपन का। तो भारत में निर्वाचन का अधीक्षण, निदेशन और नियंत्रण किसमें निहित है, पचपन का करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, भारत निर्वाचन आयोग में। अगला सवाल देखिए फ्रेंड्स, टोटल डेढ़ सौ क्वेश्चन थोड़ा फास्ट करेंगे क्योंकि वीडियो लंबी हो जाएगी। अगला सवाल आपका है कि किस संविधान संशोधन द्वारा मताधिकार की आयु इक्कीस वर्ष से घटाकर अठारह वर्ष की कर दी गई थी, तो इकसठवां इसका करेक्ट आंसर होगा छप्पन का। छप्पन नंबर सवाल का करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। इसमें देखिए इसको आपको ये भी याद रखना कब, ये तो इकसठवां संविधान संशोधन, लेकिन कब हुआ था फ्रेंड्स, तो ये करेक्ट आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा ये भी उन्नीस सौ नवासी ईस्वी, ठीक है, वन नाइन एट नाइन, उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में इकसठवें संविधान संशोधन के तहत है जो आपका मताधिकार की आयु इक्कीस वर्ष से घटाकर अठारह वर्ष कर दी गई। चलिए छप्पन नंबर क्वेश्चन देख लीजिए, संतावन नंबर क्वेश्चन को देखें। संतावन नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य में विधान परिषद नहीं है। संतावन का करेक्ट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स, संतावन का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, उत्तराखंड में है जो आपका विधान परिषद नहीं है।
उत्तराखंड राज्य में विधान परिषद है। वर्तमान में देखा जाए फ्रेंड्स तो टोटल छह राज्यों में, याद रखिए वर्तमान में टोटल छह राज्यों में आपका विधान परिषद है। विधान परिषद आप लोग समझ रहे होंगे फ्रेंड्स, कैसे राज्य विधान मंडल होता है उसके दो अंग होते हैं ना, एक विधानसभा एक विधान परिषद। तो ये देखिए उत्तराखंड में आपका नहीं है। टोटल देखा जाए फ्रेंड्स तो आपका टोटल अभी तक वर्तमान में छह राज्यों में है। जैसे कौन कौन है तो छह राज्य याद रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम के दृष्टिकोण से, इसे क्वेश्चन बनाया जा सकता है। तो कौन कौन है, पहला उत्तर प्रदेश हो गया, दूसरा में होगा बिहार हो गया, तीसरा में आपका कर्नाटक हो गया, चौथा में महाराष्ट्र हो गया, पांचवा में आंध्र प्रदेश हो गया और छठा में हो गया तेलंगाना हो गया। तो ये सभी छह स्टेट में जो आपका विधान परिषद है, ठीक है, याद रखिएगा। तो उत्तर प्रदेश, कर्नाटका, महाराष्ट्र ये सब हो गया फ्रेंड्स, तीन और बताया तो टोटल याद रखिएगा। उत्तराखंड में आपका नहीं है। अंठावन नंबर क्वेश्चन को देखिए, कल्याणकारी राज्य की अवधारणा संविधान में है। ये तो सिंपल क्वेश्चन है फ्रेंड्स। कल्याणकारी राज्य की अवधारणा है जो आपका नीति निदेशक तत्वों में है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये नीति निदेशक तत्व है जो आयरलैंड के संविधान से भारतीय संविधान में अपनाया गया, ये भी याद रखिएगा। उनसठ नंबर सवाल को देखिए, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में भारत के उपराष्ट्रपति के निर्वाचन की प्रक्रिया का वर्णन किया गया है? उनसठ का करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, उपराष्ट्रपति के निर्वाचन की प्रक्रिया जो अनुच्छेद छियासठ में, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। साठ नंबर सवाल को देखिए, किस समिति की रिपोर्ट के आधार पर मूल कर्तव्यों को भारतीय संविधान में शामिल किया गया है? ये भी इंपॉर्टेंट है। तो देखिए जो आपका भारत मूल कर्तव्य ना, मूल कर्तव्य है जो शामिल किया गया है फ्रेंड्स आपका स्वर्ण सिंह समिति के, तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, मूल अब वर्तमान में जो मूल कर्तव्यों की संख्या टोटल कितना है तो ग्यारह है फ्रेंड्स, और ये किस देश के संविधान से लिया गया है तो आपका ये अब सोवियत संघ रूस के संविधान से लिया गया। वर्तमान में मूल कर्तव्यों की संख्या कितना है तो आपका ग्यारह, ये भी आप लोग याद रखिएगा। तो correct answer option number A होगा, स्वर्ण सिंह समिति के सिफारिश पर ही आपको किया गया था। और एक देखिए, एक मूल संविधान में इसका कोई जिक्र नहीं था फ्रेंड्स आपका मूल कर्तव्य का, तो ये बयालीसवां संविधान संशोधन याद रखिए, याद रखिएगा उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में भारतीय संविधान में दस मूल कर्तव्य को जोड़े गए थे, लेकिन एक मूल कर्तव्य की संख्या और बढ़ा दी गई है, अभी टोटल वर्तमान में ग्यारह है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। ग्यारहवां जो मौलिक कर्तव्य है, देखिए यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है, ग्यारहवां जो मौलिक कर्तव्य है वो आपका छियासीवां संविधान संशोधन, याद रखिएगा कौन सा, तो छियासीवां संविधान संशोधन दो हज़ार कितना, दो हज़ार दो में इसको जोड़ा गया था। तो वर्तमान में मौलिक कर्तव्यों की संख्या कितना है तो आपका टोटल ग्यारह है। फिर कहाँ से लिया गया, किस देश के संविधान से, तो आपका सोवियत संघ रूस के संविधान से लिया गया। कब भारतीय संविधान में जोड़ा गया मौलिक कर्तव्य, तो उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी, आप बयालीसवां संविधान संशोधन याद रखिएगा। साठ हो गया। इकसठ नंबर सवाल को देखिए, इकसठ नंबर सवाल, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है, तो देखिए इकसठ का correct answer option number D हो जाएगा, बूढ़ा बा बूढ़ा घाघ प्रपात कांची नदी है जो आपका ये सुमेलित नहीं है। बाकी आपका हुंडरू जलप्रपात स्वर्ण रेखा है सही है, चचाई प्रपात बिट्स नदी ये भी सही है, धुआंधर प्रपात नर्मदा नदी ये भी सही है। तो यहाँ पर सवाल उठता है बूढ़ा घाघ प्रपात कांची नदी पे नहीं है फ्रेंड्स, तो इक्कीस पे है, ठीक है।
तो देखिए आपका जो बूढ़ा घाघ, घाघ जलप्रपात है वो बूढ़ा घाघ नदी पर ही स्थित है, ठीक है। बूढ़ा घाघ एक नदी का नाम ही है, उसी पे स्थित है, न कि कांची नदी पे। बासठ नंबर सवाल को देखिए, बासठ नंबर सवाल है, भारत के कुछ भागों में लाल मिट्टी पाई जाती है, मिट्टी के इस रंग का प्रमुख कारण क्या है, ठीक है। लाइट जो लाल मिट्टी होता है तो उस लाल क्यों होता है, उसमें क्या पाया जाता है, तो आपका हो जाएगा बासठ का correct answer C, ferric oxide की उपस्थिति कारण है जो मिट्टी का कलर उसमें लाल होता है। तो करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। चलिए तिरसठ नंबर सवाल देखिए, रेड इंडियन जनजाति निम्नलिखित में कहाँ के मूल निवासी है। ये पहले क्वेश्चन भी बहुत बार मैं बताया हूँ। रेड इंडियन कहाँ के है फ्रेंड्स, तो उत्तरी अमेरिका। रेड इंडियन उत्तरी अमेरिका के मूल निवासी है फ्रेंड्स जो, तो करेक्ट आंसर इसका क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, रेड इंडियन, ठीक है। चौंसठ नंबर सवाल को देखिए, चौंसठ नंबर सवाल है, 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे अधिक नगरीय जनसंख्या वाला राज्य निम्नलिखित में से कौन सा है, ठीक है। तो ये देखिए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा चौंसठ का, तो सबसे ज़्यादा है जो आपका नगरीय जनसंख्या ना, तो महाराष्ट्र हो जाएगा, याद रखिएगा। 2011 के जनगणना के अनुसार देश में सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या वाला जो है आपका कौन है, तो महाराष्ट्र हो जाएगा फ्रेंड्स। इसके बाद में देखा जाए फ्रेंड्स तो उत्तर प्रदेश हो जाएगा, ठीक है, उसके बाद में उत्तर प्रदेश हो जाएगा, याद रखिएगा दूसरा स्थान पर नगरीय जनसंख्या के हिसाब से। चौंसठ हो गया फ्रेंड्स। पैंसठ नंबर सवाल को देखते हैं। पैंसठ नंबर सवाल आपका क्षेत्रफल के आधार पर सबसे बड़ा स्थल रुद्ध देश कौन सा है, तो पैंसठ का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा कजाकिस्तान, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। छियासठ नंबर सवाल को देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी मिट्टी ईंट निर्माण के लिए सबसे उपयुक्त है। जो ईंट बनता है तो उसके जो निर्माण के लिए सबसे जो लेटराइट मिट्टी को माना जाता है, ठीक है, लेटराइट मिट्टी, लेटराइट मिट्टी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। वही फ्रेंड्स जो लाल, एक अभी हम लोग देखे थे भारत में लाल मिट्टी पाया जाता है ना, लाल मिट्टी का जो लाल कलर किसके कारण होता है, फेरिक ऑक्साइड के कारण होता है ना। और जो ईंट मिट्टी, जो ईंट निर्माण के लिए सबसे उपयुक्त मिट्टी माना जाता है किसे, तो लेटराइट मिट्टी को। आगे है फ्रेंड्स लैंड ऑफ थंडरबोल्ट किसे कहा जाता है, तो सभी को पता होगा, मेरे ख्याल से इसका सभी का जवाब पता होगा। तो सड़सठ का correct answer option number A हो जाएगा फ्रेंड्स, भूटान को कहा जाता है। अड़सठ नंबर सवाल को देखिए, अड़सठ नंबर सवाल है <clears throat> भारत में किस राज्य में सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति, ठीक है, प्रतिशत में है, ठीक है, कुल जनसंख्या का, तो अड़सठ का करेक्ट आंसर मिजोरम इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। भारत में किस राज्य में सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति कुल जनसंख्या के प्रतिशत में है, तो आपका मिजोरम राज्य इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 2011 जनगणना जनगणना के अनुसार। अगला सवाल उनहत्तर नंबर सवाल को देखते हैं। उनहत्तर नंबर सवाल आपका है कि जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र शेष शेषाचलम की पहाड़ियाँ निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है। सेवेंटी नाइन का, सेवेंटी नाइन का जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए आंध्र प्रदेश में पड़ता है, ठीक है। शेषा क्या है आपका शेषाचलम, शेषाचलम की पहाड़ियाँ है जो आपका कहाँ है, तो आंध्र प्रदेश में पड़ता है। करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। सत्तर नंबर सवाल को देखिए, सत्तर नंबर सवाल है निम्नलिखित नदियों में से नदियों एवं उसकी सहायक नदियों की सूची में कौन सुमिलित नहीं है। सत्तर का, सत्तर का करेक्ट आंसर क्या होगा, तो इसका जो करेक्ट आंसर सभी सुमेलित है, ठीक है फ्रेंड्स। गोदावरी है जो प्राणहिता, क्या करा क्वेश्चन अच्छा है कि निम्नलिखित नदियों एवं उसकी सहायक नदियों की सूची में कौन सुमेलित नहीं है। तो देखिए ये आपका सुमेलित है, गोदावरी प्राणहिता ये आपका सहायक नदी सुमेलित है, कृष्णा का तुंगभद्रा ये भी सुमेलित है, महानदी का तेल ये भी सुमेलित है, कोसी कमला ये भी सुमेलित है। इसका करेक्ट आंसर ए हो जाएगा, ठीक है, उपयुक्त में से एक से अधिक। चलिए इकहत्तर नंबर सवाल को देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन आर्द्र पतझड़ वन में पाई जाने वाली वनस्पति नहीं है। इकहत्तर का तो देखिए खेजड़ी आपका हो गया फ्रेंड्स, आपका सागवान है, फिर महुआ वाल्टर वा, वालनट है। तो कह रहा है कि निम्न आर्द्र पतझड़ वन में पाई जाने वाली वनस्पति नहीं है, ठीक है। तो देखिए खेजड़ी है जो पर, पर, आपका फ्रेंड्स राजस्थान की मरुभूमि की वनस्पति है, और आपका जो वाल वालनट वालनट है ये आपका हिमालय के पर्वतीय भाग में पाई जाती है। महुआ एवं सागवान, महुआ एवं सागवान है जो आर्द्र पतझड़ वन के वनस्पति है, ठीक है फ्रेंड्स। इसके अलावा आर्द्र पतझड़ वन में आपका शीशम हो गया, सखुआ हो गया, उसके बाद में सेमल हो गया, आंवला हो गया, कुसुम इत्यादि सभी हो जाएगा, ठीक है। तो इसी के हिसाब से आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर ई हो जाएगा। इकहत्तर का correct answer option number E हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन आर्द्र पतझड़ वन में पाई जाने वाली वनस्पति नहीं है फ्रेंड्स, तो इस हिसाब से भी मैंने बताया कि आपका खेजड़ी जो कहाँ पड़ता है, तो राजस्थान के मरुभूमि में पाया जाता है। तो उपयुक्त में से आपका एक या एक से अधिक इस ऑप्शन नंबर ई इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बहत्तर नंबर सवाल को देखिए, निम्न में से किस क्षेत्र में पचास सेंटीमीटर से कम वार्षिक वर्षा नहीं होती है। बहत्तर का बंगलुरु इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला सवाल को देखिए, तिहत्तर नंबर सवाल आपका फ्रेंड्स के निम्न में से कौन सा दर्रा पूर्वोत्तर भारत में स्थित नहीं है। निम्न में से कौन सा दर्रा पूर्वोत्तर भारत में स्थित नहीं है, तो तिहत्तर का जो करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स पूर्वोत्तर भारत में तो नीतिला, नीतिला दर्रा है जो आपका पूर्वोत्तर भारत में नहीं है। नीतिला दर्रा है जो कहाँ पड़ता है फ्रेंड्स, उत्तराखंड में पड़ता है, सभी विद्यार्थी याद रखें। नीतिला दर्रा है जो कहाँ पड़ता है, तो आपका उत्तराखंड में स्थित है, जो आपका चीन भारत के मध्य यातायात के लिए सुलभ है। तो निम्न में से कौन सा दर्रा पूर्वोत्तर भाग में स्थित नहीं है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, स्पेन और फ्रांस के मध्य कौन सा पर्वत सीमा बनाता है, तो चौहत्तर का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है। पिरेनीज, पिरेनीज ये सीमा बनाता है, तो ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर होगा। पचहत्तर नंबर, नेपाल की सीमा से लगने वाली भारत के राज्यों की संख्या कितनी है, तो पचहत्तर का करेक्ट आंसर होगा टोटल नेपाल से है ना, तो पाँच टोटल लगता है फ्रेंड्स, ठीक है। कौन कौन लगता है ये भी याद रखिएगा, उत्तराखंड एक, उत्तर प्रदेश दो, बिहार तीन, पश्चिम बंगाल चार और सिक्किम पाँच। तो नेपाल की सीमा से लगने वाले भारत राज्यों की संख्या टोटल कितनी है, तो फाइव है, पाँच है। कौन कौन है अभी मैंने बताया, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल और Sikkim. Correct answer option number B हो जाएगा। छिहत्तर नंबर सवाल को देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा लघु हिमालय या मध्य हिमालय का भाग है। छिहत्तर का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, देखिए इसमें तो लघु हिमालय का जो है आपका पीर पंजाल भी है, धौली बारा भी है, मसूरी है और नागटिब्बा है। तो कह रहा है यहाँ पर देखिए उपरोक्त सभी है जो लघु हिमालय या मध्य हिमालय का भाग है। तो करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए, ऑप्शन नंबर ई हो जाएगा। ठीक है, सभी जो उसका भाग है लघु हिमालय का। पंचभद्रा झील भारत के किस राज्य में स्थित है फ्रेंड्स? सतहत्तर नंबर सवाल का गेस कीजिएगा तो सतहत्तर का correct answer option number E आपका हो जाएगा। कहाँ? पंचभद्रा है ना, तो पंचभद्रा जो पड़ता है आपका किस राज्य में स्थित है ना, ये कह रहा है सतहत्तर नंबर सवाल का। तो यह जो फ्रेंड्स राजस्थान के बाड़मेर जिले में स्थित खारे जल की झील है पंचभद्रा झील। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर आपका ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। चलिए आपका अगला सवाल को देखते हैं। तो पंचभद्रा झील जो खारे पानी की झील कहाँ पड़ता है? तो राजस्थान के बाड़मेर, बाड़मेर जिले में। कहाँ? बाड़मेर जिले में स्थित है। अठहत्तर नंबर सवाल को देखिए कि निम्न में से कौन सी झील बिहार में स्थित नहीं है। अठहत्तर का, अठहत्तर का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स क्या हो जाएगा? अठहत्तर का जो हो जाएगा अनुपक झील। ठीक है, सॉरी अनुपम झील। अनुपम झील है जो आपका बिहार में नहीं पड़ता है। देखिए अनुपम झील है जो फ्रेंड्स कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य के निकट में स्थित है। ये आपका कहाँ पड़ता है? तो आपका बिहार में स्थित नहीं है। कांवर झील बिहार का एकमात्र रामसर स्थल है, ये भी आप लोग याद रखिए, क्वेश्चन इसे पूछा जाता है। तो कह रहा है फ्रेंड्स कि निम्न में से कौन सा झील बिहार में स्थित नहीं है? तो अनु, अनुपम झील है जो बिहार में नहीं है, कांवर झील है जो आपका पड़ता है बिहार में पड़ता है फ्रेंड्स। उसके बाद में है जो आपका गोगाबिल, गोगाबिल झील है जो कहाँ पड़ता है? तो ये कटिहार में स्थित है। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका? अनुपम झील है जो बिहार में नहीं है, बाकी गोगाबिल है जो कटिहार जिला में, ये भी याद रखिएगा आपका। सुखना झील कहाँ पड़ता है? तो सुखना झील जो चंडीगढ़ में पड़ता है और कांवर झील है जो बिहार में है। ठीक है फ्रेंड्स, तो कह रहा है इसमें आपका निम्न में से कौन सा झील बिहार में स्थित नहीं है, तो बाकी तो ये सभी है जो फ्रेंड्स आपका पड़ता है यहाँ। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए फ्रेंड्स आपका अठहत्तर नंबर सवाल का, इसमें देखिए थोड़ा गड़बड़ लग रहा है। ठीक है, निम्न से कौन सा झील बिहार में स्थित नहीं है? तो बिहार में स्थित नहीं है फ्रेंड्स, तो ऑप्शन नंबर जी बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाना चाहिए। और कांवर झील का रहा फ्रेंड्स सुखना झील, तो सुखना झील भी तो आपका बिहार में स्थित नहीं है। ठीक है, इसका भी तो आपका है जो सुखना झील भी है जो आपका बिहार में स्थित नहीं है सुखना झील, तो इस हिसाब से ऑप्शन नंबर ई होना चाहिए। ठीक है फ्रेंड्स, क्योंकि इसमें कह रहा है बिहार में स्थित नहीं है, तो कांवर कांवर झील है सुखना, सुखना झील तो आपका पड़ता है झील चंडीगढ़ में पड़ता है, तो ऑप्शन नंबर इसका ई होना चाहिए फ्रेंड्स, एक से अधिक हो जाएगा। ठीक है, अनुपम झील भी बिहार में नहीं है, सुखना झील भी नहीं है, हाँ गोगी बिल्ला झील बिहार में है और कांवर झील भी है जो आपका बिहार में पड़ता है। ठीक है, इस हिसाब से ऑप्शन नंबर ई इसका करेक्ट आंसर होना चाहिए। ठीक है, अगला सवाल को देखें कि प्रदूषण के अध्ययन में एसपीएम किसे निर्दिष्ट करता है? 79 का, तो 79 का correct answer option number D होगा, सस्पेंडेड पार्टिकुलेट मैटर, यानी 79 का correct answer option number D हो जाएगा। अस्सी नंबर सवाल, अस्सी नंबर सवाल आपका है कि लाल एवं पीली मिट्टी निम्नलिखित में से बिहार के किस जिले में नहीं पाई जाती है? तो 80 का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? लाल और पीली मिट्टी ने, तो ऑप्शन नंबर ई हो जाएगा, ठीक है, उपयुक्त में से एक से अधिक में इसका करेक्ट आंसर ई हो जाएगा। विकल्प के सभी जिलों में लाल एवं पीली मिट्टी पाई जाती है, यानी गया में भी पाई जाती है, जमुई में भी, औरंगाबाद नवादा में। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर आपका ई हो जाएगा। अगला है फ्रेंड्स, रामायण सर्किट निम्न में से किस स्थल को नहीं जोड़ता है? रामायण सर्किट के बारे में पूछा है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा? तो विकल्प में दिए गए सभी जो स्थल है फ्रेंड्स रामायण सर्किट से जुड़े हुए हैं, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ई हो जाएगा। सिंधेश्वर, मधेपुरा, बक्सर, सीतामढ़ी, प्रेतशिला, पहाड़ी गया सभी जुड़े हुए हैं आपका रामायण सर्किट से, तो correct answer option number A आपका ये हो जाएगा। इक्यासी नंबर क्वेश्चन हम लोग देख लिए फ्रेंड्स। अब बिरासी नंबर सवाल को देखते हैं। कह रहा है फ्रेंड्स रक्त परिसंचरण की खोज किसने किया था? तो मेरे ख्याल से सभी को पता होगा, विलियम हार्वे के द्वारा ब्लड सर्कुलेशन का खोज किया गया था। Option number C correct answer हो जाएगा। तिरासी नंबर सवाल को देखिए, निम्न में से कौन कीटभक्षी पौधे का उदाहरण है? ठीक है, कीटभक्षी पौधे का उदाहरण क्या हो जाएगा? तो आपका देखिए ड्रोसेरा, ड्रोसेरा जो कीट कीटभक्षी पौधे का उदाहरण है, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चौरासी नंबर नाइट्रोजन एक आवश्यक अवयव नहीं है, चौरासी का करेक्ट आंसर क्या होगा? तो देखिए नाइट्रोजन एक आवश्यक अवयव नहीं है किसका? तो कार्बोहाइड्रेट का जो अवयव ये नहीं है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा चौरासी का। पचासी नंबर सवाल को देखिए, निम्नलिखित में से कौन बाह्य स्रावी ग्रंथि नहीं है? बाह्य स्रावी ग्रंथि इसमें कौन नहीं है आपको देखिए पचासी नंबर सवाल का, तो इसमें हो जाएगा फ्रेंड्स दिए गए विकल्प में से सभी है जो बाह्य स्रावी ग्रंथि का उदाहरण है। अश्रु है जो है, लार हो गया फ्रेंड्स, दुग्ध हो गया, अकृत हो गया, सभी। तो इसलिए करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर ही हो जाएगा। एक सवाल पूछा जाता है फ्रेंड्स आपका पैनक्रियाज ग्रंथि जो अंतःस्रावी और बाह्यस्रावी दोनों ग्रंथि है वो अभी याद रखिएगा। अगला छियासी नंबर सवाल को देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन पादप कोशिका में नहीं पाया जाता है? छियासी का जो करेक्ट आंसर होगा एड आपका ये एड्रीनलिन, एड्रीनलिन हार्मोन है जो आपका पादप कोशिका में नहीं पाया जाता है, जंतु कोशिका में पाया जाने वाला हार्मोन है, ठीक है, मुख्यतः एड्रीनल ग्रंथि से स्रावित होता है। बाकी जिब्रेलिन, साइटोकाइनिन, ऑक्सिन ये सभी है जो फ्रेंड्स पादप हार्मोन का उदाहरण है। एड्रीनिल, एड्रीन, एड्रीनलिन ये हार्मोन है जो आपका पादप हार्मोन नहीं है, पेड़ पौधे वाला नहीं है, ये जंतु में पाया जाता है। सतासी नंबर डीपीटी का टीका निम्नलिखित में से किसके सुरक्षा द्वारा लगाया जाता है? तो इसका तो इसी में ट्रिक है फ्रेंड्स, देखिए डी P T, D से डिप्थीरिया, टी से क्या टिटनेस हो गया, और पी से क्या हम लोग याद रखते हैं, काली खांसी। तो देखिए ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी डिप्थीरिया, कुकुर खांसी या काली खांसी और टिटनेस। तो डी से देखिए डिप्थीरिया, इस तरह से याद रखिएगा आप लोग। डीपीटी है ना, डीपीटी, डी से डिप्थीरिया, टी से टिटनेस और पी से क्या होगा, कुकुर खांसी या काली खांसी। तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अठासी नंबर सवाल को देखिए, अठासी नंबर सवाल आपका है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन प्रकाश के परावर्तन के लिए सही है, अठासी का। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स, आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होता है, तो बिल्कुल सही है। आपतित किरण परावर्तित किरण एवं दर्पण के आपतन बिंदु पर डाले गए अभिलंब तीनों एक तल में अधिक होते हैं, तो ये भी सही है। आपतन कोण परावर्तन कोण से अधिक होता है, ये भी है आपका। आपतन कोण परावर्तन कोण से कम होता है। फिर आपका क्या है फ्रेंड्स, उपयुक्त में इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका, देखिए इस क्वेश्चन के हिसाब से फ्रेंड्स देखिए ए और बी जो सही है, ठीक है। आपतन कोण परावर्तन कोण का बराबर होता है, ये दोनों आपका बिल्कुल गलत लग रहा है। आपतित किरण परावर्तित किरण दर्पण के आपतन बिंदु पर डाले गए अभी तीनों एक ही तल में होते हैं, तो ये दोनों है जो आपका परावर्तन प्रकाश के परावर्तन नियम के लिए क्या है, सही है। तो इसमें से ऐसे स्थिति में आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ई, ठीक है। उपयुक्त में से एक या एक से अधिक है, दो सही है ना, तो ऑप्शन नंबर ई इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नवासी नंबर सवाल देखिए, निम्न में से कौन सा तत्व पी ब्लॉक समूह के तत्व नहीं है, तो नवासी का जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए हाइड्रोजन है, जो पी ब्लॉक का तत्व नहीं है, क्योंकि हाइड्रोजन है जो किसको एस ब्लॉक में रखा गया ना, एस ब्लॉक का प्रथम तत्व है, तो करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए फ्रेंड्स फटाफट और देख लेते हैं, पचास साठ क्वेश्चन और है। नब्बे नब्बे नंबर सवाल को देखिए, थोड़ा धुंधला इसमें पीडीएफ बना हुआ है। वक्रता केंद्र एवं दर्पण के ध्रुव को मिलाने वाली रेखा को क्या कहते हैं, नब्बे का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वक्रता त्रिज्या कहा जाता है, इसलिए option number B correct answer हो जाएगा। प्लाज्मा झिल्ली बनी होती है किससे बनी होती है, इक्यानवे नंबर सवाल का करेक्ट आंसर हो जाएगा प्लाज्मा झिल्ली एक से तो नहीं होता है ना, प्लाज्मा झिल्ली जो प्रोटीन और लिपिड से बनी होती है, यानी एक से अधिक से बनी होती है, प्रोटीन से भी और लिपिड से, तो ऑप्शन नंबर ई इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल को देखिए फ्रेंड्स, प्रकाश के वेग को सर्वप्रथम किसने मापा था, प्रकाश का वेग सर्वप्रथम किसने मापा था, तो पता होगा आप लोगों को, रोमर के द्वारा मापा गया था। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। कब मापा गया था, तो सोलह सौ अठहत्तर ईस्वी में मापा गया था, ये भी याद रखिएगा। वेग परिवर्तन की दर को क्या कहा जाता है, सिंपल है फ्रेंड्स, वेग परिवर्तन के दर को क्या कहेंगे, गेस कर लिया आप लोग तिरानवे नंबर सवाल का, तो क्या कहेंगे, इसे एक्सेलरेशन कहेंगे, इसे हिंदी में क्या कहते हैं, त्वरण कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर। अगला सवाल को देखें, शुष्क सेल में किस तरह की ऊर्जा निहित होती है, जो शुष्क सेल होता है उसमें क्या होता है, रासायनिक होता है ना, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और ये शुष्क सेल का फंक्शन होता है क्या होता है, रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करता है। अगला सवाल, निम्नलिखित में कौन टिंडल प्रभाव को प्रदर्शित करता है। टिंडल प्रभाव देखिए टेंथ क्लास में पढ़ना है फ्रेंड्स।
नाइन फाइव, नाइन्टी फाइव का करेक्ट आंसर क्या होगा? नमक का घोल है, दूध है, कोलाइडी विलयन यानी कॉपर सल्फेट का विलयन, स्टार्च। तो देखिए फ्रेंड्स दूध एवं स्टार्च, इसमें तो दो तो कंफर्म है फ्रेंड्स कि जो दूध है और स्टार्च है ना, दूध और स्टार्च ये है जो आपका टिंडल प्रभाव को प्रदर्शित करता है, ठीक है। तो ऐसी स्थिति में क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, आपका ऑप्शन नंबर ई इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जब प्रकाश किसी कोलाइडी माध्यम से गुजरता है तो प्रकाश का प्रकीर्णन होता है, ठीक है। प्रकाश का जब प्रकीर्णन होता है तो प्रकाश का मार्ग दिखाई पड़ता है। जैसे कि कोई अंधेरा रूम है, उसमें अगर छेद छोटा छिद्र है फ्रेंड्स, उससे जब प्रकाश गुजरेगा तो देखिए उसमें धूल कण वहाँ पर प्रकाश दिखाई पड़ता है ना, धूल कण उसमें उड़ते रहता है, उसी को टिंडल प्रभाव कहते हैं। ये जंगल के में भी ऐसा देखा जाता है। तो दूध और स्टार्च विलयन इसमें तो टिंडल प्रभाव प्रदर्शित करता है। तो ऐसी स्थिति में ऑप्शन नंबर ई इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। वीडियो कैसा लगा फ्रेंड्स कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। प्रति एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाले बल को क्या कहा जाता है? छियानवे का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या, प्रेशर, दाब कहते हैं। Option number B correct answer हो जाएगा। संतानवे नंबर सवाल को देखिए, आणविक संगठन के द्वारा ऊष्मा का संप्रेषण क्या कहलाता है? 97 का करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, आणविक संगठन का ना संवहन कहा जाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा। अंठानवे नंबर सवाल को देखिए, एनोड किरणों की खोज किसने की थी? अंठानवे का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका एनोड किरणों की खोज आपका गोल्डस्टीन के द्वारा किया गया था। तो ऑप्शन नंबर सी इसका यूजिन गोल्डस्टीन करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए निन्यानवे नंबर सवाल को देखते हैं। निन्यानवे नंबर सवाल आपका है इम्फाल सॉरी इमल्सन का उदाहरण है। इमल्सन देखिए सिंपल है क्वेश्चन लेकिन इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। इम्पल्सन है जो फेस क्रीम, याद रखिए फेस क्रीम का उदाहरण, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सौ नंबर है कि निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है। चलिए इसको तो याद होगा सभी को फ्रेंड्स, कौन सा सुमेलित नहीं देख लेते हैं। सिरका में उपस्थित एसिटिक अम्ल, ये तो बिल्कुल सुमेलित है। सिरका में, सिर में टिक होता है ना, तो सिरका में एसिटिक, ये तो याद रहता है सभी को। हड्डियों में उपस्थित यौगिक कैल्शियम फॉस्फेट, ये भी बिल्कुल सही है। दूध खट्टा नाइट्रिक अम्ल, ये बिल्कुल गलत है क्योंकि दूध खट्टा होता है लैक्टिक एसिड के कारण, सभी को पता है फ्रेंड्स। दूध में लैक्टिक खट्टा, दही में क्या होता है लैक्टिक एसिड, तो यही आपका करेक्ट आंसर होगा। आमाशय रस में उपस्थित तो आपका एच सी एल होता है ना, एच सी एल हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, ये तो आपका सुमेलित है। चलिए अगला सवाल को देखिए। अगला सवाल 101 नंबर, इसका करेक्ट आंसर आप लोग समझ गए होंगे, सुमेलित कौन नहीं, तो ऑप्शन नंबर सी। 101 नंबर सवाल को देखिए, कौन से खनिज अम्ल की खोज सबसे पहले हुई थी? 101 का करेक्ट आंसर क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट, सल्फ्यूरिक अम्ल इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कौन सा खनिज अम्ल की खोज सबसे पहले हुई थी? तो आपका जो H two S O four है ना, सल्फ्यूरिक अम्ल, इसकी खोज की, तो option number A correct answer हो जाएगा। वायुमंडल में प्रकाश के प्रसार का कारण क्या है? देखिए वायुमंडल में जो प्रकाश के प्रसार होता है उसका कारण क्या है? 102 का करेक्ट आंसर तो इसका हो जाता है फ्रेंड्स जो धूल होते हैं, धूल कण, वही ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा। 103 नंबर सवाल को देखें कि रेफ्रिजरेटर में कौन सी गैस भरी जाती है? चलिए सभी को पता होगा फ्रेंड्स 103 का, तो इसमें फ्रीऑन गैस भरी जाती है, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। 104 नंबर सवाल को देखें कि पदार्थ का परमाणु सिद्धांत किसने दिया था? परमा पदार्थ का जो परमाणु सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया था? तो डाल्टन साहब के द्वारा दिया गया था। डाल्टन साहब ने कहा था पर कि परमाणु अभाज्य है, ठीक है फ्रेंड्स, ठीक है, इसके इसको विभाजित नहीं किया जा सकता। लेकिन बाद में क्या पता चला कि परमाणु जो तीन मौलिक कणों से बने हुए, प्रोटॉन प्रोटॉन हो गया, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन से बने हुए हैं, ठीक है। तो डाल्टन इस परमाणु सिद्धांत ये दिया था डाल्टन साहब ने, तो इसका करेक्ट आंसर ये हो जाएगा। अगला सवाल को देखते हैं, 105 नंबर सवाल को देखते हैं कि हींग पौधे के किस भाग से प्राप्त होता है। अच्छा सवाल है, हींग जो होता है प्राप्त, तो देखिए जड़ से प्राप्त होता है इसका, तो correct answer option number B हो जाएगा। जो हींग है जो पौधे के कहाँ से प्राप्त होता है, तो जड़ से प्राप्त होता है। 106 नंबर सवाल को देखिए, जल चक्र किससे नियंत्रित होता है। 106 नंबर सवाल का जो जल चक्र होता है क्या होता है, वृक्ष से होता है, वन से होता है ना। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा। जल चक्र का नियंत्रण हंड्रेड परसेंट आपका किससे होगा, वन से होता है, ठीक है फ्रेंड्स, करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्योंकि जो पेड़ पौधे होते हैं फ्रेंड्स वो किसको नियंत्रित करता है, सी ओ टू कार्बन डाइऑक्साइड को नियंत्रित करता है। तो करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। 107 नंबर सवाल को देखिए कि वर्ष 2021 में किस देश ने जी ट्वेंटी देशों के पर्यटन मंत्रियों की बैठक आयोजित की, तो 107 का correct answer option number B Italy में हुआ था, ठीक है। ये आपका हुआ था 4 मई 2021 को इटली में आयोजित हुआ था जी ट्वेंटी का। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका 67वीं बीपीएससी के एग्जाम के दृष्टिकोण से, तो याद रखिएगा। वर्ष 2021 में जी ट्वेंटी देशों का पर्यटन पर्यटन मंत्रियों की बैठक आयोजित कहाँ है, तो हुआ था आपका इटली में हुआ था। चलिए अगला सवाल को देखते हैं। 107 हो गया फ्रेंड्स, अब चलिए 108 नंबर सवाल देखें। 108 नंबर सवाल है, भारतीय रेलवे ने हाल ही में 100 से कितना बारह हज़ार H P W A G और कितना ट्वेल्व बी लोकोमोटिव को शामिल किया है। इस लोकोमोटिव को किसने विकसित किया है? 108 नंबर सवाल का बहुत इंपॉर्टेंट है, ये मधुपुरा इलेक्ट्रिकल लोकोमोटिव ने विकसित किया है। अगला सवाल देखिए 109 नंबर सवाल, 109 नंबर सवाल है, मार्च अप्रैल 2021 में किस राज्य में विधानसभा का चुनाव नहीं कराया गया? तो 109 का करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स मार्च अप्रैल 2021 में नहीं तो गोवा में नहीं हुआ था, ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। मार्च 27 मार्च 2021 से 29 अप्रैल 2021 के बीच में 5 केंद्र शासित प्रदेश में राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में करवाया गया था फ्रेंड्स, जिसमें पश्चिम बंगाल भी था, केरल भी था, आपका असम भी था, तमिलनाडु भी था, गोवा नहीं था। अगला सवाल को लेते हैं फ्रेंड्स, 110 नंबर सवाल है। 110 नंबर सवाल है, वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल, वैश्विक खुशहाली रिपोर्ट 2021 में भारत का कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? 110 का जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, एक स्थान प्राप्त हुआ है। तो 110 का correct answer option number C हो जाएगा। 111 नंबर सवाल को देखिए, ई कैबिनेट को पूरी तरह से लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल ये भी है। ये दोनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स एग्जाम के दृष्टिकोण से। ये आपका है जो आपका वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट में एक सौ उनचालीसवां स्थान और ई कैबिनेट को पूरी तरह से लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? तो ग्यारह का करेक्ट आंसर ऑप्शन है हिमाचल प्रदेश के द्वारा ई कैबिनेट को पूरी तरह से लागू कराया गया है। 112 नंबर सवाल को देखिए, दुनिया का पहला जहाज सुरंग किस देश में बनाया जा रहा है? 112 का correct answer option number D हो जाएगा, नॉर्वे में बनाया जा रहा है। 113 नंबर सवाल को देखिए, 113 नंबर सवाल आपका है, सैन्य अभ्यास ब्रज प्रहार का ग्यारहवां संस्करण 2021 भारत और किस देश के बीच बकलोह हिमाचल जो बकलोह कहाँ पड़ता है, हिमाचल प्रदेश आयोजित किया गया। तो देखिए इसमें दो क्वेश्चन बन रहा है कि सैन्य अभ्यास ब्रज प्रहार, ठीक है, का कौन सा संस्करण? तो इक्कीसवां संस्करण कब हुआ? तो 2021 में। तो भारत का और किसके देश के बीच में हुआ था ब्रज प्रहार? तो 113 का करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका संयुक्त राज्य अमेरिका यानी यूएसए, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए 114 नंबर सवाल देखिए, अर्थ अर्थ सॉरी अर्थ आवर 2021 27 मार्च को किस थीम के साथ विश्व भर में मनाया गया? अर्थ आवर, ठीक है। 114 का correct answer option number A होगा, climate change to save earth, option number A इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? इसका जवाब आप लोग हमें कमेंट करके बताइएगा, ठीक है फ्रेंड्स। क्वेश्चन हो सकता है पूछा जाए किस तिथि को विश्व पृथ्वी दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगर पूरा वीडियो आप लोग देखेंगे जो स्टूडेंट उनको पता होगा तो कमेंट करके हमें जरूर बताएगा विश्व पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है। चलिए अगला सवाल को लेते हैं फ्रेंड्स, एक सौ कितना हो गया, चौदह हो गया ना, एक सौ पंद्रह नंबर सवाल को लेते हैं। 115 नंबर सवाल है फ्रेंड्स आपका कि विश्व प्रेस स्वतंत्रता पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया? 115 का करेक्ट आंसर होगा, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, मारिया रेसा को सम्मानित किया गया। विश्व प्रेस स्वतंत्रता पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया? तो मारिया रेसा को सम्मानित किया गया। 115 का correct answer option number B होगा, ठीक है। चलिए अगला सवाल 116 नंबर सवाल को देखते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के अध्यक्ष पद पर किस भारतीय को दूसरी बार चयनित किया गया? 116 का correct answer option number C हो जाएगा, नरेंद्र नरेंद्र बत्रा को किया गया है। 117 नंबर सवाल को देखिए, फियामो नाओमी माताफा किस देश की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है? तो देखिए पहली बार बनी है ना, तो याद रखिए इंपॉर्टेंट है, ऑप्शन नंबर बी होगा सा, सामोवा। सामोवा का प्रथम बार है जो महिला प्रधानमंत्री यही बनी है, कौन? फियामे नाओमी। तो correct answer option number B हो जाएगा। फियाम फियामे नाओमी मताफा किस देश की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है? तो आपका समोआ इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए समोआ है जो कहाँ पड़ता है फ्रेंड्स, तो ये प्रशांत महासागर के क्षेत्र में स्थित है फ्रेंड्स, ठीक है, जिससे आपको आज़ादी मिली थी। आपका पहले न्यूजीलैंड के अंदर में आता था, तो उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में, उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में है जो वहाँ से इसको आज़ादी मिली थी सामोआ का। तो सामोआ में ही जो पहली बार है जो फियामे नाओमी मताफा है जो पहली बार महिला प्रधानमंत्री बनी है, ठीक है। जैसे श्रीलंका में बनी थी फ्रेंड्स, उसी तरह से प्रथम बार उसी तरह से यहाँ बना है। 118 नंबर सवाल को देखें, ऑस्कर 2020 में इनमें से किसे सर्वोत्तम विदेशी भाषा फिल्म की श्रेणी में पुरस्कार प्राप्त हुआ है? 118 का correct answer option number C होगा, एंदर राउंड को। चलिए 119 नंबर सवाल को देखिए कि बिहार का पहला रामसर साइट कांवर झील किस जिला में स्थित है? चलिए 119 का करेक्ट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स, पहले भी बता चुका हूँ, बेगूसराय में है, option number B correct answer हो जाएगा। 120 नंबर सवाल, वर्तमान में विश्व बैंक के अध्यक्ष कौन है? 120 नंबर सवाल का correct answer option number D हो जाएगा फ्रेंड्स आपका डेविस मालपास, ठीक है, डेविस मालपास है जो विश्व बैंक के अध्यक्ष है। विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ पड़ता है? तो अमेरिका में वाशिंगटन डीसी में पड़ता है फ्रेंड्स, याद रखिएगा, ठीक है।
अगला सवाल देखिए, 121 नंबर सवाल आपका है, किस राज्य ने अनाथों को वित्तीय सहायता प्रदान करने के लिए आशीर्वाद नामक एक विशेष योजना घोषणा की है? कौन सा योजना? आशीर्वाद। और किसके लिए फ्रेंड्स? देखिए इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, किसी तरह से घुमा के पूछा जाएगा, किस राज्य ने अनाथों को वित्तीय सहायता प्रदान करने, क्वेश्चन यहाँ से बना बनाया जा सकता है कि आशीर्वाद नामक है जो योजना चलाया गया है किसके लिए चलाया गया है? तो ये अनाथों को वित्तीय सहायता प्रदान करने के लिए चलाया गया है फ्रेंड्स, और ये आपका ओडिशा सरकार द्वारा चलाया गया। ऑप्शन नंबर एक का इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। 122 नंबर, किस राज्य में उपभोक्ता शिकायत निवारण केंद्र मिन्नागम का उद्घाटन किया गया? 122 का करेक्ट आंसर तमिलनाडु हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। चलिए 123 नंबर सवाल देखते हैं। 123 नंबर सवाल आपका है फ्रेंड्स कि ओलंपिक 2020 में भारत ने हॉकी में किस टीम को पराजित कर कांस्य पदक प्राप्त किया था? इंपॉर्टेंट। 123 का करेक्ट आंसर इन्होंने जर्मनी को हराया था और 2020 में भारत ने जो है आपका ओलंपिक में कांस्य पदक हासिल किया था जर्मनी को हराकर। 124 नंबर सवाल देखिए, किस राज्य ने वनबंधु कल्याण योजना को लॉन्च किया है? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल, वन बंधु कल्याण योजना का लॉन्च किसने किया है? तो 124 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक गुजरात के द्वारा किया गया है। 125 नंबर सवाल को देखें, इंडिया पोस्ट द्वारा लाया गया एक विशेष पोस्टल कवर भारत के किस राज्य द्वारा जारी किया गया है? 125 का जो करेक्ट आंसर होगा आंध्र प्रदेश के द्वारा। 126 नंबर सवाल को देखें कि किस देश ने ब्रिक्स देशों को शामिल करते हुए ग्रीन हाइड्रोजन पहल पर दो दिवसीय शिखर सम्मेलन की मेजबानी की है? 126 का करेक्ट आंसर आपका आपका इंडिया भारत हो जाएगा। 127 नंबर सवाल देखिए, हिमाचल प्रदेश के उन जिलों में अनाज आधारित एथेनॉल संयंत्र की स्थापना की घोषणा किस कंपनी ने की है? 127 का correct answer option number B होगा, एचपीसीएल ने की है। 128 नंबर सवाल को देखें, अंतर्राष्ट्रीय सौर सौर गठबंधन आईएसए का 121वां सदस्य देश निम्नलिखित में से कौन बना? ठीक है, देखिए आईएसए हो गया फ्रेंड्स इसका, तो आपका आईएसए तो क्या होगा? अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन, याद रखिए क्या हो जाएगा? अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन। तो इसका जो एक सौ एकवां सदस्य कौन बना? एक सौ एकवां सदस्य तो ये संयुक्त राज्य अमेरिका बना। ऑप्शन नंबर एक सौ अट्ठाईस का करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक सौ उनतीस नंबर सवाल को देखिए, एक सौ उनतीस नंबर सवाल है, 2021 के लिए Central European University Open Society पुरस्कार किसने जीता है? एक सौ उनतीस का करेक्ट आंसर होगा के के शैलेजा जीता है, यानी ऑप्शन नंबर सॉरी हाँ ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। 2021 के लिए Central European University Open Society पुरस्कार के के शैलेजा जीता है। अगला फ्रेंड्स, किस राज्य ने दिव्यांगों के लिए सम, दिव्यांगों के लिए समझ की हेल्पलाइन शुरू की है? 130 का 130 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आपका भी कर्नाटका हो जाएगा। किस राज्य ने दिव्यांगों के लिए दिव्यांगों के लिए समझ की कोविड हेल्पलाइन शुरू की है? तो कर्नाटका इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। 131 नंबर सवाल देखें, एक सौ इकतीस नंबर सवाल है कि आयुध अनुसंधान और विकास <clears throat> विकास प्रतिष्ठान ए आर डी ई ने विमान से पायलट इंजेक्शन के लिए अत्याधुनिक कैनोपी सेवरेंस सिस्टम विकसित किया है। संस्थान स्थित है, ये कहाँ स्थित है? एक सौ इकतीस का ये पुणे में पड़ता है, ठीक है। एक सौ बत्तीस नंबर सवाल देखिए, मेडिकल ऑक्सीजन की आपूर्ति सुनिश्चित करने के लिए भारत के लिए प्रोजेक्ट ओ टू किसने लॉन्च किया है, ठीक है। तो एक एक सौ बत्तीस का जो करेक्ट आंसर होगा भारत सरकार ने लॉन्च किया है। एक सौ तैंतीस नंबर सवाल देखिए, निम्नलिखित में से किस संस्थान ने जीवन वायु नामक नाम से एक बिजली मुक्त सी पी ए पी उपकरण विकसित किया है? एक सौ तैंतीस का करेक्ट आंसर होगा option number B I I T Ropar ने, ठीक है, आई I T रोपड़ के द्वारा विकसित किया गया है। एक सौ तैंतीस का भी। एक सौ चौंतीस नंबर सवाल, सुगम्य भारत अभियान संबंधित है, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। चौंतीस का है आपका दिव्यांग व्यक्तियों से संबंधित है, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक सौ पैंतीस नंबर सवाल, अगर टोक्यो ओलंपिक दो हज़ार बीस में भारतीय खिलाड़ियों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो देखिए फ्रेंड्स आपका है पीवी सिंधु कांस्य पदक जीता था तो आपका सुमेलित है। बजरंग पुनिया रजत पदक ये गलत है। नीरज चोपड़ा स्वर्ण पदक जीता था, सही है। मीराबाई चानू रजत पदक जीता था, ये भी सही है। तो देखिए इसका करेक्ट, बजरंग पुनिया ने कुश्ती में कौन सा रजत नहीं जीता था फ्रेंड्स, एक कांस्य पदक जीता था। कौन सा? तो आपका कांस्य पदक जीता था, इसलिए करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, बजरंग पुनिया आपका सुमेलित नहीं है। चलिए पंद्रह सवाल और है फ्रेंड्स। एक सौ छत्तीस नंबर सवाल को देखिए, किस संगठन द्वारा कोविड नाइन्टीन के पश्चात वैश्विक अर्थव्यवस्था के उत्थान हेतु द ग्रेट रिसेट प्रयास को प्रारंभ किया गया? एक सौ छत्तीस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, विश्व आर्थिक मंच के द्वारा। एक सौ सैंतीस नंबर सवाल को देखिए, सरस आजीविका मेला दो हज़ार इक्कीस का आयोजन निम्नलिखित में से किस शहर में किया गया? एक सौ सैंतीस का जो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा नोएडा में किया गया फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक सौ अड़तीस नंबर सवाल देखें, एक सौ अड़तीस नंबर सवाल आपका है, भारत के प्रथम योग विश्वविद्यालय कहाँ स्थापित किया गया? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल एक सौ अड़तीस का। देखिए आपका फ्रेंड्स भारत का जो प्रथम योग्य अड़तीस का किया गया है, कहाँ किया गया? तो ये आपका भारत के बाहर करा ना, तो भारत का बाहर में कहाँ किया गया है? तो ये आपका हो जाएगा लॉस एंजल्स में हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट है। भारत के बाहर पहला योग विश्वविद्यालय अमेरिका, अमेरिका के लॉस एंजल्स में स्थापित किया गया। लॉस एंजल्स कहाँ पड़ता है? अमेरिका में, तो यहीं किया गया है, ऑप्शन नंबर ए। एक सौ उनचालीस नंबर सवाल को देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा अंटार्कटिका में भारत का स्थायी और उसके द्वारा परिचालित अनुसंधान स्टेशन है? एक सौ उनचालीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा भारत और मैत्री हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर। अच्छा सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा अंटार्कटिका में भारत का अस्थायी और उसके द्वारा परि, परिचालित अनुसंधान स्टेशन है? तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक सौ चालीस नंबर सवाल को देखिए फ्रेंड्स, परितंत्र के अंतर्गत निम्नलिखित में क्या आता है? परितंत्र में कह रहा है ना, तो परितंत्र में क्या आता है? इसमें तो आपका पादप जगत हो गया, जैव घटक हो गया, जंतु जगत सभी हो जाएगा ना, तो ऑप्शन नंबर इसका ये जो ई करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्या आता है तो एक उपयुक्त में से एक से अधिक हो जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से आपका कुछ मैथमेटिक्स का क्वेश्चन है फ्रेंड्स, तो इसका सोल्यूशन आप लोग कहिएगा तो पीडीएफ में दे दूंगा फ्रेंड्स, इसका आंसर आपका सोल्यूशन कर लीजिएगा, ठीक है। तो अभी इसमें टोटल एक एक सौ चालीस प्रश्न हम लोग देखें, जिसमें आपका करंट अफेयर्स का, जीके जीएस का प्रश्न देखें, और इसमें से दस प्रश्न है जो आपका मैथमेटिक्स से है, ठीक है। इसका कहिएगा आप लोग फ्रेंड्स, तो इसका पीडीएफ मैं आप लोग को प्रोवाइड करा दूंगा। वीडियो कैसा लगा फ्रेंड्स, आगे सेशन आपका ये 67वीं बीपीएससी का जारी रखा जाए या नहीं फ्रेंड्स, अगर व्यू आते हैं आप लोग कमेंट करते हैं तो इसका सेशन जारी रखेंगे फ्रेंड्स, ठीक है। और कुछ चुनिंदा प्रश्न उसका मैं फिर कलेक्शन कर रहा हूँ फ्रेंड्स, जिसका मैं पचास पचास प्रश्न कर कर करके आप लोग को प्रोवाइड कराऊंगा जीके जीएस का, जिससे आपका एग्जाम में लड़ने की पूरी संभावना रहेगा। तो आप लोग हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। और आप लोग फ्रेंड्स जो भी स्टूडेंट बीपीएससी वाले हैं वो मास्टरमाइंड जीके एप्लीकेशन जरूर डाउनलोड कर लेगा, उसमें आपका डिटेल से पढ़ने के लिए आपका इतिहास, इकोनॉमिक्स सभी सब्जेक्ट का दिया हुआ है। एक बार एप्लीकेशन आप जरूर डाउनलोड करें, उससे पढ़ाई आप लोग जरूर करें, ठीक है। क्योंकि एक्स्ट्रा समय कभी फील्ड में बैठे हैं, कहीं बस पे है, कभी ट्रेन पे है फ्रेंड्स, तो बुक तो हमेशा रख नहीं सकते हैं, तो इसके लिए आपका एप्लीकेशन वो बहुत कारगर होगा। और अब इस पर भी काम चालू है, बहुत कुछ स्टडी मटेरियल इसमें डाला जाएगा, ठीक है। तो Mastermind Of Gk याद रखिएगा, एप्लीकेशन का नाम है, उसमें सर्च करिएगा। चलिए फ्रेंड्स, तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। देखने के लिए थैंक यू, धन्यवाद।